Welcome back to the video. और instagram पे बेस्ट टाइम क्या है रील पोस्ट करने का? देखो, ये कोई मैजिक नहीं है कि हम लोग एक बेस्ट टाइम हमें मिल जाए और हम उस पर रील पोस्ट करें और हमारी रील एकदम बूम वायरल हो जाएगी और व्यूज ही व्यूज और कमेंट ही कमेंट और लाइक ही लाइक, मतलब बहुत ज़्यादा ऐसा कुछ भी नहीं होता। ये डिपेंड करता है वेरियस फैक्टर्स पे, मतलब क्या-क्या चीज़ें इसमें मायने रखती हैं। इस वीडियो में डिटेल में उसके बारे में बात करेंगे ना। बेस्ट टाइम पे मैं आपको बता दूंगा कि किस टाइम पे आपको पोस्ट करना चाहिए आपकी नीश के अकॉर्डिंग। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखना, मेरे साथ बने रहो। बाकी जैसा कि मैंने बोला था, रील को पोस्ट करने के लिए डिफरेंट फैक्टर्स मैटर करते हैं, है ना, कि हम लोग किस नीश में वीडियो बना रहे हैं, मतलब नीश यानी कि किस टॉपिक से रिलेटेड हमारा कंटेंट है, हमारी ऑडियंस कौन सी है, हम किस लोकेशन पे रहते हैं और हम कितनी बार रील पोस्ट करते हैं दिन में, वीक में, महीने में। ये सारे फैक्टर्स बहुत ज़्यादा मैटर करते हैं। अगर मैं आपको दिखाऊं तो मैं देखो, मैं पोस्ट करता हूं मोस्टली शाम को छः बजे, एंड मैंने अभी कुछ टाइम पहले एक्सपेरिमेंट करना स्टार्ट किया था, आज ही मैंने एक्सपेरिमेंट किया है। एंड आप यहाँ पे देखो मेरी मेरी वीडियो पे व्यूज़ ही नहीं आ रहे हैं, है ना, बिल्कुल भी नहीं आए। एंड यही मैं शाम को पोस्ट कर रहा था तो मतलब I was experimenting कि भाई इनिशियल स्टेज है, हम लोग एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। एंड यहाँ पे I was getting good result और बहुत अच्छा रिजल्ट मुझे मिल रहा था। बट फिर मैंने सोचा कि यार मॉर्निंग में एक बार डाल के देखता हूँ, मैं कंसिस्टेंटली छः बजे डाल रहा हूँ शाम को, क्योंकि मेरा टैक्स रिलेटेड है। एंड यहाँ पे मुझे I was getting good result, but जैसे ही मैंने अपना टाइम थोड़ा सा चेंज किया वहीं पे ही मेरे व्यूज घटना स्टार्ट हो गए थे। फॉर एग्जांपल मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे, ये देखो, आज मैंने सुबह डाली है वीडियो तो मुझे अच्छा रिजल्ट नहीं मिला। कल भी मैंने सुबह डाली थी, आज भी मैंने सुबह डाली है, बट अब मैं वापस से शाम को करने वाला हूँ क्योंकि मोस्टली ऑडियंस जो है मेरी वो शाम को ही एक्टिव रहती है। ओके, एंड ये मैटर करता है टाइम। बाकी और फैक्टर्स पे बात करके मैं आपको और डिटेल में बताने वाला हूँ आपके लिए बेस्ट टाइम कौन सा होगा। जेनरिक टाइम तो एक कैलेंडर आपको गूगल पे भी सर्च करोगे तो मिल जाएगा आपको, यहाँ पे मैं सर्च करके दिखा दूंगा। ये आप गूगल पे भी लिखोगे ना best time to post reel, तो डिफरेंट डिफरेंट टाइम जोन में आपको दिख जाएगा, पहले गूगल पे साफ निकल के आ जाएगा। बट हमें ये फॉलो नहीं करना है, ये एक जेनरिक टाइम है एंड ये सिर्फ आपको ही सजेस्ट नहीं कर रहा है गूगल या आपको instagram सजेस्ट नहीं कर रहा है कि इस टाइम पे पोस्ट करो, सबको सेम चीज ही दिखा रहा है। बट जो मेन फैक्टर है उनके अकॉर्डिंग हमें किस टाइम पे पोस्ट करना चाहिए वो अब बता रहा हूं। पहला, the type of audience you have. Okay, अगर आपकी ऑडियंस कॉलेज जाने वाली या आपकी ऑडियंस स्कूल जाने वाली है तो स्कूल जाने वाले बच्चों के लिए यंगर ऑडियंस जो है, तो आप पोस्ट कब करोगे? आप शाम को तो नहीं करोगे जब उनके खेलने का टाइम होता है, फिर ट्यूशन का होमवर्क का टाइम होता है। आप सुबह भी नहीं करोगे क्योंकि अर्ली मॉर्निंग उनकी बस आ जाती है, स्कूल में उनके पास फोन होता नहीं है। तो आप कब करोगे? दोपहर में। दोपहर में कब से? एक बजे के बाद से तीन बजे तक आप कर सकते हो। फिर उनके सोने का भी टाइम होता है ना, उन्हें सोने दो। बच्चों वाली ऑडियंस है आपकी तो आपको बेस्ट टाइम यही है, या फिर अर्ली मॉर्निंग सुबह छह बजे आप कर सकते हो अगर आपकी ऑडियंस बच्चों वाली है। ओके, अगर कॉलेज गोअर ऑडियंस है आपकी जो कॉलेज आती है तो वो भी दो तीन बजे के टाइम फ्री हो जाते हैं एंड वो ऑडियंस अलग अलग नीश की हो सकती है क्योंकि कुछ कॉलेज गोअर्स होते हैं वो जिम जाते हैं। ओके, अगर आप हेल्थ से रिलेटेड, आप जिम से रिलेटेड कंटेंट बनाते हो तो आपको शाम को रील पोस्ट करनी चाहिए तीन बजे के बाद।
मतलब कॉलेज गवर्स वाली ऑडियंस है ना आपकी, जो यंगर ऑडियंस है जो कॉलेज आती है, वो ऑडियंस के लिए आपको टाइम करना है तीन के बाद पोस्ट, तीन से सात बजे तक आप कभी भी पोस्ट कर सकते हो, ओके, क्योंकि वो रात में भी एक्टिव रहती है। सबसे ज़्यादा एक्टिव तो वही वाली ऑडियंस रहती है, क्योंकि टेंशन नहीं ना फालतू की कोई। बट आजकल तो यार प्रेशर तो सब पे ही है, चाहे वो स्टूडेंट हो चाहे वो ऑफिस गवर हो, ओके। तो ये बड़ा फैक्टर मैटर करता है कि कॉलेज गवर्स के लिए आप कब कर सकते हो, मतलब वो ऑडियंस जो अट्ठारह, जो आप टीनेज बोल सकते हो उनको, है ना, जो अट्ठारह से ऊपर की ऑडियंस है, तो आप उनके लिए Best Time है आपके पास तीन के बाद, ओके। ये डेज पे भी वेरी करता है, मैं आपको बताऊंगा, और डे में किस टाइम पे भी, सब कुछ डिटेल में बताने वाला हूं। इसके बाद हमारी ऑडियंस, ओके, factor different है। अब दूसरे factor के बारे में बात कर लेते हैं, which is your type of content, which content, what content you post on Instagram. ये बहुत बहुत ज्यादा मैटर करता है, ओके। अगर आप पोस्ट करते हो जिम वाला कंटेंट, ओके, मोस्टली लोग कब जाते हैं जिम? सुबह या फिर शाम को, और जब वो जिम जाते हैं तो वो रील देख भी लेते हैं, जिम में, जिम जाते हुए देख लेते हैं, या फिर जिम के लिए मोटिवेट होने के लिए वो लोग रील्स देखते हैं। एंड मैं आपको बता दूं, एल्गोरिथम ऐसे ही काम करती है। अगर मैं जिम की रील देखना स्टार्ट कर दूंगा तो मेरे होम पेज पे भी, मेरे सजेशंस में भी जिम की ही रील आती है। एंड मोस्टली थोड़ी मोटिवेशन लेने के लिए हम लोग जिम की वीडियोस देख लेते हैं। तो आप सुबह पोस्ट कर सकते हो या फिर आप पांच बजे के बाद पोस्ट करो, चलो ओके, कोई दिक्कत नहीं है, रील चल जाएगी, ओके। अगर आपका कंटेंट कॉमेडी से रिलेटेड है, ह्यूमर से रिलेटेड है, तो आप कोशिश करो आपका जो कंटेंट है, अगर आप डेली पोस्ट कर रहे हो तो आप शाम को पोस्ट करो जब मोस्टली ऑडियंस एक्टिव रहती है। फॉर एग्जांपल जब उनका रिलैक्सिंग टाइम होता है छह बजे के बाद, छह बजे के बाद वो ज़्यादा एक्टिव रहते हैं लोग, बस में बैठते ही, मेट्रो में बैठते ही सबके हाथ में फ़ोन होता है, फ़ोन चलाने लगते हैं, तो that is and छः बजे से जेनरिक टाइम, छः बजे हर कोई वीडियो डालता है, बहुत कॉम्पिटिशन है छः बजे, लेकिन अगर आपकी ऑडियंस है तो आप छः बजे डाल सकते हो, लेकिन आपकी ऑडियंस नहीं, आप नया नया ग्रो कर रहे हो तो आप सात बजे रील पोस्ट करो, तो आपको ऑलरेडी ऑडियंस मिलेगी एंड वो कंटेंट जा चुका होगा जो कॉम्पिटिटिव कंटेंट होगा, है ना, तो वो ऑलरेडी जा चुका होगा, तो आप शाम को सात बजे के बाद ही कंसीडर करो, सात बजे आप पोस्ट कर दो। इसके बाद और आपका डिफरेंट कंटेंट है, फॉर एग्जांपल आपका न्यूज चैनल है, आपका टेक से रिलेटेड है, आप डेली पोस्ट कर रहे हो, आपका टेक से रिलेटेड है, तो आप कोशिश करो आप शाम को छह बजे रील पोस्ट कर दो। अब हमें कैसे पता लगेगा कि हमारा Best Time क्या है, क्योंकि ये तो इतनी सारी चीजें हो गई ना, content, type of content, how often do you post, मतलब ये तो बहुत सारी चीजें हो गई। Best Time अब आपको बता देता हूं आपको कैसे पता करना है कि आपका Best Time क्या है। तो आप जिस नीश में कंटेंट बनाते हो तो डेफिनेटली आपने कुछ पेजेस को फॉलो किया होगा, आप किसी से तो एडमायर होते होंगे, जिनसे आप एडमायर होते हो आप उनका कंपटीशन, आप अपने उन कॉम्पिटिटर्स को देखो जो आपकी नीश में एंड रील पोस्ट कर रहे हैं, वो अच्छा रिजल्ट मिल रहा है उनका। अगर उनका अच्छा रिजल्ट है, उनको अच्छी एंगेजमेंट मिल रही है, तो उसी टाइम को आपको कंसिडर करना चाहिए, start posting your reel on the same time अगर आप जिस नीश में हो। And if you are a beginner, आपने अभी जस्ट अपना अकाउंट स्टार्ट किया है, तो आपको कोशिश करनी चाहिए कि आप कंटेंट डेली पोस्ट कर सके।
डेली पोस्ट करने से ये हो जाएगा, आप एक्सपेरिमेंट कर सकते हो इनिशियल स्टेज में, डेली कंटेंट पोस्ट करके देखो and then you get to know कि भाई डेली से मुझे ये ये चीजें मिल रही हैं, ओके मेरी ये रील ज्यादा वायरल हो रही है तो आप वही सेम नीश में चले जाओ। फॉर एग्जांपल आपकी गवर्नमेंट की वीडियो ज्यादा चल रही है, है ना, या फिर आपकी किसी पर्टिकुलर मेकअप से रिलेटेड या किसी पर्टिकुलर पार्ट से रिलेटेड, बॉडी पार्ट से रिलेटेड या फिर प्रोटीन से रिलेटेड आपकी, मतलब डिफरेंट कंटेंट्स को बताने की कोशिश कर रहा हूँ, या पर्टिकुलर सीरीज आपकी बहुत अच्छी चल रही है, आप उसी में ही कंटिन्यू करो एंड आप थोड़ा सा टाइम घटा सकते हो, because I can understand एक क्वालिटी कंटेंट बनाने में टाइम तो लगता है, बट इनिशियली आप क्वालिटी कंटेंट तभी निकाल पाओगे जब आप ज्यादा एक्सपेरिमेंट कर लो, मतलब ज्यादा कंटेंट पोस्ट कर दोगे, उनमें से बेस्ट रील जो चल रही है फिर धीरे धीरे आपका बेस्ट रील पे फोकस करो एंड बेस्ट में से जो बेस्ट निकलेगी फिर उसी पे ज्यादा फोकस करो, ऐसी वीडियोस पे ज्यादा फोकस करो एंड उन्हें आप वीक में ट्वाइस भी कर दोगे, थ्राइस भी कर दोगे तो भी इट कैन डू बेटर. तो आपको ये चीज ध्यान में रखनी है। बट जेनरिक टाइम जो है ये जरूर मैटर करता है। मैं अगर आपको दिखाऊं अपने फोन पे ले जाके what is my generic time and मैं उस टाइम पे पोस्ट कर रहा हूं एंड मुझे बहुत ही ज्यादा अच्छे रिजल्ट मिल रहे हैं। ओके, तो मैंने टाइम चेंज इसलिए किया था सो that मैं और ऑडियंस गेन कर सकूं, क्योंकि रील जब हम लोग टाइम चेंज करते हैं तो और ऑडियंस तक भी जाती है, है ना। तो आई डू नॉट वांट कि मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट कांस्टेंट रह जाए। तो मैं जिस टाइम पे पोस्ट करता हूं और आपकी ऑडियंस किस टाइम पे ज्यादा एक्टिव रहती है वो आपको इस तरह से चेक करना है। जैसे आप अपनी प्रोफाइल पे आ जाओगे तो यहाँ पे आपको डैशबोर्ड का ऑप्शन दिख रहा है, डैशबोर्ड पे टैप करो एंड इसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन दिखेगा टोटल फॉलोअर्स, है ना। और हल्का सा स्क्रॉल डाउन करोगे तो आपको यहाँ पे आवरली ऑडियंस एंड ये जो है ना that is generic time and mostly agencies ये टाइम भी पूछते हैं भाई आपका मोस्टली ऑडियंस कब ज़्यादा एक्टिव रहती है, तो आप उस तरह से अपनी ऑडियंस यहाँ पे दिखा सकते हो। नाउ डे वाइज चल लेते हैं। ओके, अगर मैं फ्राइडे की बात करूँ तो देखो मेरी सबसे ज़्यादा ऑडियंस इस टाइम पे एक्टिव रहती है, तो मेरी तो मोस्टली हर दिन सेम टाइम पे सेम ऑडियंस एक्टिव होती है जितनी मेरी ऑडियंस है। अब मैं आवरली कंसिडर करूँ तो ट्यूसडे है जैसे आज, तो ट्यूसडे को वो छः बजे, वेंसडे को छः बजे, आप देखो थर्सडे को छह बजे, यानी कि मेरी छह बजे तो ऑडियंस एक्टिव रहती रहती है। मैं कोशिश करता हूं कि अगर मेरी ऑडियंस एक्टिव है तो मेरा कंटेंट चला जाए, पोस्ट हो जाए। और इस तरह से आप देख सकते हो कि आपकी ऑडियंस कब एक्टिव रहती है। अगर आपकी रील अच्छी है तो उसे कोई भी नहीं रोक सकता वायरल होने से। राइट टाइम पे राइट ऑडियंस मिल गई आपको, राइट टाइम पे आपने पोस्ट भी कर दिया, राइट कंटेंट है, अच्छा कंटेंट है, yes it will go viral. बाकी हो सकता है आज के लिए ज्यादा ज्ञान हो गया हो, बट इतने सारे ज्ञान में से आप अपने लिए एक राइट टाइम चूज कर पाए तो मेरे लिए बेस्ट होगा। एंड I know आप अपना राइट टाइम चूज कर लोगे इससे, अपने कॉम्पिटिटर्स की हेल्प से या फिर और भी तरीके जो मैंने आप बताए हैं उनमें से। और आपका राइट टाइम क्या है मुझे कमेंट बॉक्स में लिख देना। बाकी वीडियो से पक्का कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा, मिला है तो कमेंट बॉक्स में लिख दो जो भी मिला है। वीडियो पसंद आई है लाइक कर दो, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है और आपका सब्सक्रिप्शन मेरे लिए भी मोटिवेशन है और ज्यादा और अच्छा कंटेंट क्रिएट करने के लिए। Thank you so much.